होगा, आज का जो टॉपिक होगा वो हो जाएगा जनहित। आज का जो टॉपिक होगा वो हो जाएगा जनहित। क्लियर है? देखिएगा जो ये जनहित है, है ना, ये जनहित है ना कि जनहित याचिका है। दोनों में अंतर होता है, एक है जनहित और जनहित के लिए डाली जाती है याचिका। तो आपका जो टॉपिक है बच्चे ये जनहित है। क्या आपको ये बात समझ में आई, है ना? तो जनहित टॉपिक है, जनहित याचिका मत पढ़िएगा। इसे कहते हैं पब्लिक इंटरेस्ट। क्या कहते हैं बच्चों? इसे हम लोग इंग्लिश में कहेंगे पब्लिक इंटरेस्ट। इसे हम लोग क्या कहेंगे? पब्लिक वेलफेयर भी कह सकते हैं, है ना, पब्लिक वेलफेयर भी कह सकते हैं, और इसको हम लोग पब्लिक इंटरेस्ट के नाम से भी जानेंगे। तो जनहित का मतलब क्या है? जन का मतलब होता है लोग। जन का मतलब क्या है मेरे साथियों? जन का मतलब है लोग, और हित का मतलब क्या है? कल्याण। यानी कि यहां पर बात की जाएगी लोगों के कल्याण की। यहां पर किसकी बात की जाएगी बच्चों? तो यहां पर बात की जाएगी लोगों के कल्याण की। क्या यह बात आपको समझ में आई? तो लोगों का कल्याण, इसको हम लोग और भी चीजों से जान सकते हैं। जैसे जनहित को हम लोग क्या कह सकते हैं बच्चों? जन की जगह, हाँ, तो जनहित को हम लोग और क्या कर सकते हैं? जनहित को हम लोग कह सकते हैं सार्वजनिक हित। जनहित को हम लोग क्या कह सकते हैं बच्चों? सार्वजनिक हित। अब बताओ, जब सार्वजनिक हित होगा यानी कि लोगों का कल्याण होगा तो देश बढ़ेगा। अरे भाई, जब लोगों का कल्याण होगा, जब हमारा देश विकसित होगा, तो सिंपल सी बात है ना, तो देश का भी नाम होगा। यानी सार्वजनिक हित को हम लोग राष्ट्रीय हित के रूप में समझ सकते हैं। हम लोग सार्वजनिक हित को बच्चों किसके रूप में समझ सकते हैं? तो सार्वजनिक हित को राष्ट्रीय हित के रूप में समझ सकते हैं। तो याद रखिएगा, जनहित इक्वल टू सार्वजनिक हित इक्वल टू राष्ट्रीय हित। तीनों बातें समझ में आई। तो जनहित को हम लोग क्या करें बच्चों? जनहित को हम लोग कह रहे हैं सार्वजनिक हित, और सार्वजनिक हित को ही हम लोग क्या कह रहे हैं साथियों? राष्ट्रीय हित कह रहे हैं। लेकिन एक बात यह समझिएगा, लेकिन एक बात यह समझिएगा कि ये राष्ट्रीय हित, जनहित या सार्वजनिक हित होता है, और एक होता है निजी हित। एक क्या होता है बच्चों? एक होता है निजी हित। समझ रहे हो ना? निजी हित। तो निजी हित का मतलब क्या है? सिर्फ खुद का कल्याण। निजी हित का मतलब क्या हो जाएगा बच्चों? निजी हित का मतलब हो जाएगा खुद का कल्याण, और सार्वजनिक हित का मतलब क्या हो जाएगा? सबका कल्याण। सार्वजनिक हित का मतलब क्या हो जाएगा? सबका कल्याण। यदि हम लोग, यदि हम लोग है ना एक व्यक्ति की बात करें, यदि हम लोग एक व्यक्ति की बात करें तो एक व्यक्ति के रूप में होता है निजी हित। लेकिन जब हम लोग बात करें कि व्यक्ति से बनता है समाज, व्यक्ति से क्या बनता है बच्चों? समाज बनता है। और जब समाज की बात करते हैं तो फिर होता है सार्वजनिक हित।
तो जब व्यक्तियों के समूह की जब हम लोग बात करते हैं बच्चों, जब व्यक्तियों के समूह की बात करते हैं तो जब सिर्फ व्यक्ति की बात करेंगे तो उसका क्या होगा, निजी हित। लेकिन व्यक्तियों से मिलकर बनता है समाज या व्यक्तियों से मिलकर बनता है समुदाय। और जब समुदाय की या समाज की बात करते हैं तो फिर हम लोग बात करते हैं सार्वजनिक हित की। तो क्या यह बात आपको समझ में आ रही है? क्या यह बात आपको समझ में आ रही है? अब बताइए, लोगों का शोषण ना हो जाए। अब सुनिएगा, लोगों को, लोगों का या लोगों को शोषण से बचाने के लिए, शोषण से बचाने के लिए, लोगों को शोषण से बचाने के लिए क्या करना चाहिए? बताओ जल्दी से। लोगों को शोषण से बचाने के लिए क्या करना चाहिए? तो आप कहेंगे सर लोगों को शोषण से बचाने के लिए जो मानव हैं, है ना, उनके पास अधिकार होने चाहिए। तो लोगों को शोषण से बचाने के लिए हमें क्या, हमें अधिकार प्रदान करने चाहिए। क्या बच्चों, क्या प्रदान करने चाहिए? अधिकार प्रदान करने चाहिए, है ना। तो लोगों को अगर हम लोग अधिकार प्रदान कर दें, है ना, राइट्स प्रदान कर दें, तो उनको पता चल जाएगा कि उनके क्या राइट्स हैं और कौन हमारा शोषण कर रहा है, और जो शोषण कर रहा है तो वो हमारे अधिकारों का हनन कर रहा है, तो हम उसके खिलाफ कंप्लेन कर पाए। तो हम बच्चों उसके खिलाफ क्या कर पाए साथियों, कंप्लेन कर पाए, है ना। तो क्या देना चाहिए? तो लोगों को शोषण से बचाने के लिए हमको अधिकार प्रदान करने चाहिए। अब ये जो अधिकार हैं, है ना, जब कोई देश बहुत आगे निकल जाता है, जब कोई देश बहुत आगे निकल जाता है, है ना, तो वहां पर मानव अधिकार को संवैधानिक घोषित कर देते हैं, है ना। तब क्या करते हैं, मानव अधिकार को संवैधानिक घोषित कर देते हैं। लेकिन जब देश हमारा बहुत आगे नहीं निकल पाता तो फिर क्या होता है, तो फिर उसको सिर्फ संवैधानिक अधिकार दिए जाते हैं। तो सिर्फ उसको क्या दिए जाते हैं बच्चों, तो सिर्फ उसको तब संवैधानिक अधिकार दिए जाते हैं। तो आप बताइए कि हमारा देश कितनी आगे निकल गया है? क्या हम लोगों को मान, हम लोगों के जो मानवाधिकार है, जो इंटरनेशनल लेवल पर जो एक मानव को जितने अधिकार मिलने चाहिए, क्या वो सारे अधिकार हमारे देश में लोगों को दिए गए हैं? जल्दी बताओ, क्या वो सारे अधिकार हमारे देश में लोगों को दिए गए हैं? तो आप कहेंगे नहीं सर, आप कहेंगे सर जी नहीं सर, है ना। तो यानी हमारा देश अभी इस लेवल पे नहीं पहुंचा है। तो हमारे देश में क्या है, अभी संवैधानिक अधिकार लागू हैं। हमारे देश में कैसे अधिकार लागू हैं बच्चों? तो आप कहेंगे हमारे देश में अभी संवैधानिक अधिकार लागू हैं। अब देखिएगा, अगर हम लोग जब ये मानवाधिकार की बात करते हैं तो यहां पर एक और अधिकार आता है जिसे हम लोग कहते हैं यूथेनेशिया। तो बताओ ये यूथेनेशिया क्या होता है?
बच्चों ये यूथेनेशिया क्या होता है? ये यूथेनेशिया क्या होता है, कौन बताएगा? What is euthanasia? Kamlesh बेटा अभी थोड़ा सा हमें पढ़ाने दो, है ना, अभी एग्रीकल्चर का बैच और वो सारी चीजें, अब रुक जाओ थोड़ा सा, अभी जो पढ़ा रहे हैं अभी इस पर कॉन्सेंट्रेट कर लो, है ना। तो मैंने आपसे क्या कहा, यूथेनेशिया क्या होता है? तो यूथेनेशिया को हम लोग कहते हैं इच्छा मृत्यु। इसे हम लोग क्या कहते हैं? इच्छा मृत्यु। क्या बताओ, क्या हमारा देश इतना आगे निकल गया है कि अगर कोई मानव, यदि कोई मनुष्य अपने जीवन का समापन करना चाहे, अरे भाई उसकी इच्छा है, उसको जीने का मन नहीं कर रहा है, वो बहुत परेशान है, उसकी गर्लफ्रेंड छोड़ के भाग गई है, उसकी गर्लफ्रेंड ने उसको बहुत सालों पहले ही छोड़ दिया था, है ना, लेकिन उसको वो आज फिर से दिखी, जब उसको आज फिर से दिखी तो बोली कि देखो तुम अपने मामा को पहचानो, तो उसके दिल पे बिल्कुल बिजली गिर गई और उसने कहा क्या रखा है जीने में, इससे अच्छा है मर जाएं। अरे हाँ कि ना। तो क्या हुआ भाई, तो क्या हुआ, तो यूथेनेशिया जो इच्छा मृत्यु का अधिकार है वो हमारे भारत में नहीं है, या हमारे भारत में की बात छोड़ो, हमारे भारत की बात छोड़ो, बहुत सारे देश ऐसे हैं जिसने यूथेनेशिया को अभी अप्लाई नहीं करवाया है। क्यों? क्योंकि किसी भी देश की सरकार का काम है कि व्यक्तियों की सुरक्षा करना, अपने नागरिकों की सुरक्षा करना। यदि कोई व्यक्ति मर रहा है, कोई व्यक्ति नागरिक मर रहा है, तो उसकी क्या समस्या है, क्या सरकार समाधान नहीं करा पा रही है, वो सारी चीजें आपको देखनी पड़ेंगी। तो यूथेनेशिया एक होता है एक्टिव, यूथेनेशिया एक होता है एक्टिव और एक होता है पैसिव, है ना। तो एक होता है एक्टिव और एक होता है पैसिव, है ना। तो एक्टिव पैसिव क्या है भाई, ये एक्टिव पैसिव क्या है? एक्टिव यूथेनेसिया का मतलब यह है, है ना, इच्छा मृत्यु जब मनुष्य चाहे, जब मनुष्य चाहे, जब मनुष्य चाहे वह न्यायालय से, वह न्यायालय से, है ना, यूथेनेशिया प्राप्त कर सकता है, न्यायालय से प्राप्त कर सकता है, कर सकता है। और पैसिव यूथेनेशिया क्या होता है? जब कोई व्यक्ति रोगी हो, जब कोई व्यक्ति क्या हो, रोगी हो, रोगी हो, और ऐसा रोगी हो जो लाइलाज है, यानी इसका इलाज नहीं किया जा सकता, और वो जो रोगी है उसको बहुत पीड़ा और दर्द है, उसको क्या है, बहुत पीड़ा व दर्द है, या ऐसा रोगी हो जो पूरी तरीके से वृद्ध हो चुका हो और बहुत पीड़ा में हो, और जो उसका इलाज चल रहा है उसमें क्या हो बच्चों, हाँ, जो इलाज चल रहा है उससे उसकी बीमारी सही ना हो सकती हो, है ना। तो डॉक्टर की सलाह पर, डॉक्टर की सलाह पर, डॉक्टर की सलाह पर यूथेनेशिया को जब सरकार अलाउ कर दे तो उसे कहते हैं पैसिव यूथेनेशिया, और ये हमारे भारत में लागू है। ये हमारे भारत में क्या है बच्चों? ये हमारे भारत में लागू है। क्या ये बात समझ में आ रही है? और आप जानते हैं भारत विविधताओं का देश है। भारत में ऐसे ऐसे व्यक्ति जिनको, जिनके बचने की उम्मीद ही नहीं थी कि वो कभी जिंदगी में बच ही भी पाएंगे, लेकिन वो बच खड़े हुए, है ना, वो खड़े भी हो गए। हाँ, तो जिनके बचने के कोई चांसेस भी नहीं थे बच्चों, जिनके बचने के कोई चांसेस भी नहीं थे, लेकिन वो क्या हो गए? वो तो बच गए भाई। वो क्या हो गए? वो तो सारे बच गए। तो इसलिए हम लोग डरते हैं कि भारत विविधताओं का देश है, पता नहीं कौन देवी देवता खड़े हो जाए आके, है ना, यमराज के सामने और कह दें ये तो मेरा चेला है, इसको कोई नहीं लेकर जाएगा। ठीक है, तो हमारे भारत में पैसिव यूथेनेशिया मान्य है। ये वाला पॉइंट भी आपको समझ में आ गया होगा बच्चों। ठीक है, यानी कि जनहित की जब हम लोग बात करते हैं, जनहित की जब हम लोग बात करते हैं, है ना, तो हम लोग बात करते हैं बेसिकली मौलिक अधिकारों की, हमारे संवैधानिक अधिकारों की बात करते हैं, अर्थात मौलिक अधिकार की हम लोग बात करते हैं, मौलिक अधिकार की बात करते हैं। तो यानी कि जो मौलिक अधिकार हैं इनका उल्लेख कहां है? तो आप कहेंगे संविधान के भाग तीन में, संविधान के भाग तीन में, संविधान के भाग तीन में, और संविधान का अनुच्छेद बारह से पैंतीस, संविधान का अनुच्छेद बारह से पैंतीस। और किसी का शोषण ना हो जाए, किसी का शोषण ना हो जाए तो मौलिक अधिकारों का हनन रोकने के लिए, मौलिक अधिकारों का हनन रोकने के लिए के लिए आर्टिकल बत्तीस बनाया गया है, आर्टिकल बत्तीस बनाया गया है। ये जो आर्टिकल बत्तीस है ये क्या कहता है? ये क्या कहता है? संवैधानिक उपचारों का अधिकार, संवैधानिक उपचारों का अधिकार, अर्थात अगर कोई आपके मौलिक अधिकारों का हनन करता है, कोई भी मौलिक अधिकारों का क्या कर रहा है बच्चों, क्या कर रहा है? हनन कर रहा है, है ना। ऑफलाइन बैच आर ओ के लिए नहीं चल रहा बेटा, सिर्फ ऑनलाइन चल रहा है, है ना। तो संवैधानिक उपचारों का अधिकार ये क्या है? ये किसी व्यक्ति, किसी संस्था या या सरकार के विरुद्ध प्रदान किया जाता है, सरकार के विरुद्ध होता है। यानी अगर किसी व्यक्ति ने आपके मौलिक अधिकार का हनन किया है तो भी ये काम आएगा, किसी संस्था ने किया है, किसी निगम ने किया है, किसी सरकार ने किया है, तो आप आर्टिकल 32 का यूज कर सकते हो। और जो संवैधानिक उपचारों का अधिकार है, है ना, ये सुप्रीम कोर्ट और हाई कोर्ट दोनों को ही पावर देती है। सुप्रीम कोर्ट को आर्टिकल 32 के तहत देती है और हाई कोर्ट या उच्च न्यायालय को, और उच्च न्यायालय को आर्टिकल 226 के तहत देती है कि अगर किसी व्यक्ति, संस्था या सरकार ने ऐसा किया है तो आप उसके विरुद्ध क्या कर सकते हैं बच्चों? तो आप उसके विरुद्ध रिट जारी कर सकते हैं, रिट जारी कर सकते हैं। तो रिट जारी करने का अधिकार किसका होगा? तो रिट जारी करने का अधिकार सुप्रीम कोर्ट और हाई कोर्ट दोनों का होगा। सुप्रीम कोर्ट और हाई कोर्ट दोनों का होता है। क्या ये बात आपको समझ में आई? क्या यहां तक आपको सारी बातें क्लियर है? आगे बढ़ते हैं बच्चों, आगे बढ़ते हैं, आगे बढ़ते हैं। क्या मौलिक अधिकारों के साथ साथ, है ना, मौलिक अधिकारों के क्लास तो चल रही है बेटा, क्लास तो चल रही है, mansik abhiruchi भी लोगों को पढ़ने में मजा नहीं आ रही क्या? क्यों बताओ तो बंद कर दें क्लास। भाई अभी जब नहीं पढ़ा रहे थे तब तो लोग दिन भर चिल्ला रहे थे कि सर mansik abhiruchi प्लीज पढ़ा दीजिए, प्लीज पढ़ा दीजिए। हम्म, चलो कोई बात नहीं, आगे बढ़ते हैं। तो जनहित के लिए, लोगों के हित के लिए तो संविधान में मौलिक कर्तव्य तो है ही, इसके साथ और क्या है? सॉरी, मौलिक अधिकार तो है ही, और दूसरा क्या है? मौलिक कर्तव्य। दूसरा क्या है? मौलिक कर्तव्य। क्लियर है? तो मौलिक कर्तव्य क्यों को जोड़ा गया? तो मौलिक कर्तव्य को राष्ट्रीय हित के लिए जोड़ा गया, राष्ट्रीय हित के लिए और प्लस सार्वजनिक हित के लिए, राष्ट्रीय हित के लिए और सार्वजनिक हित के लिए। क्या ये बात आपको समझ में आई? तो जो मौलिक कर्तव्य है वो राष्ट्रीय हित में भी योगदान देता है और सार्वजनिक हित में भी योगदान देता है। कहोगे सर जी कैसे? देखो भाई, मौलिक अधिकार तो सिर्फ जनहित दे रहा है, है ना, लोगों का कल्याण कर रहा है, लोगों को रक्षा कर रहा है, लोगों का गारंटर है, उनके अधिकारों का गारंटर है। जबकि जो मौलिक कर्तव्य है, जो बच्चे मौलिक कर्तव्य है, वो सरकार से कहता है, सरकार से कहता है क्या कि तुम्हें क्या कार्य करना है और क्या कार्य नहीं करना, क्या कार्य करना है क्या नहीं करना। जैसे अनुच्छेद इकतालीस की बात करो तो अनुच्छेद इकतालीस कहता है बेरोजगारी, वृद्धावस्था, बीमारी या किसी के भी चीज के अभाव की दशाओं में लोक सहायता पाने का अधिकार किसको है? लोगों को है। और सहायता करने का काम किसका है? सरकार का है। समझ में आ गया? क्या ये बात समझ में आ रही है? अनुच्छेद चालीस कहता है ग्राम पंचायतों का गठन करो और उस ग्राम पंचायत का गठन करने के बाद वहां के लोगों को सरकार चलाने का मौका दो, लोकतांत्रिक विकेंद्रीकरण की स्थापना करो। क्या ये बातें समझ में आ रही हैं? तो बच्चे समझिएगा, तो मौलिक कर्तव्य सार्वजनिक हित की भी बात करता है, है ना, और राष्ट्रीय हित की भी बात करता है। जबकि जो मौलिक अधिकार है वो सिर्फ और सिर्फ जनहित की बात करता है, जनहित या जनहित या सार्वजनिक हित की बात करता है, जनहित या सार्वजनिक हित की बात करता है।
सारी बातें समझ में आ रही हैं बच्चों, सारी बातें आपको समझ में आ रही हैं, बहुत बढ़िया। आगे बढ़ते हैं। तो मौलिक कर्तव्य का उल्लेख किसमें किया गया है? तो मौलिक कर्तव्य का उल्लेख अनुच्छेद इक्यावन का ए, अनुच्छेद इक्यावन का ए और भाग नंबर है चार, संविधान का भाग नंबर चार का ए, संविधान का भाग नंबर चार का ए है, है ना, संविधान का भाग नंबर चार का ए है। क्या यहां तक भी बात आपको समझ में आई? अब सर जी अब आप हमको इतना बताइए जल्दी से। हाँ बेटा, एक बच्चा कह रहा अनुच्छेद, बेटा अनुच्छेद छत्तीस से इक्यावन है, छत्तीस से इक्यावन, अरे गधों, मौलिक कर्तव्य का उल्लेख इक्यावन के ए में है और भाग चार के ए में है, है ना, और अनुच्छेद बता दिया है, भाग बता दिया है, और जो तुम बता रहे हो छत्तीस से इक्यावन वो क्या है? वो है नीति निदेशक तत्व। वो क्या है बच्चों? नीति निदेशक तत्व। वो क्या है? नीति निदेशक तत्व। ये क्या है, है ना, इसका अनुच्छेद छत्तीस से इक्यावन है। ये अनुच्छेद कितने कितने तक है बच्चों? अनुच्छेद छत्तीस से लेकर इक्यावन तक है और भाग नंबर है चार, भाग नंबर है चार। अब क्वेश्चन ये है कि नीति निदेशक तत्वों को क्यों शामिल किया गया है, जरा बताओ, नीति निदेशक तत्वों को क्यों शामिल किया गया है? नीति निदेशक तत्वों को जब भी जनहित की बात करेगा तो जनहित में आपको तीन चीजें अभी ध्यान रखनी है। जनहित के लिए, लोगों के कल्याण के लिए, राष्ट्रीय हित के लिए या सार्वजनिक महत्व के लिए मौलिक अधिकार, नीति निदेशक तत्व और मौलिक कर्तव्यों को भारतीय संविधान में शामिल किया गया है। तो ये तीन पॉइंट आपको जनहित से याद रखने हैं, जो लोगों के कल्याण करते हैं, लोगों की रक्षा करते हैं और राष्ट्र को आगे बढ़ाने का काम करते हैं। क्वेश्चन ये है, नीति निदेशक तत्व को क्यों शामिल किया गया? क्वेश्चन ही पूछा जाता है कि बताइए नीति निदेशक तत्वों को क्यों शामिल किया गया है? तो आप कहेंगे भारत में, भारत में कल्याणकारी राज्य की स्थापना करने के लिए, भारत में कल्याणकारी राज्य की स्थापना करने के लिए, स्थापना करने के लिए। समझ में आ गया? अब देखिए ये जो नीति निर्देशक तत्व होते हैं ये राज्य आधारित होते हैं। ये किस पर आधारित होते हैं बच्चों? राज्य आधारित होते हैं। जो नीति निर्देशक तत्व होते हैं वो राज्य आधारित होते हैं। अब आप हमें सिर्फ छोटी सी बात बताइए, सिर्फ दो तीन बातें आपसे करनी है, है ना, है ना, समझिएगा, दो तीन बातें आपसे करनी है। पहली बात यह है कि मौलिक अधिकार और नीति निर्देशक तत्वों में अंतर क्या है, जल्दी बताओ। मौलिक अधिकार नीति निर्देशक तत्व से किस प्रकार से अन, अन, अलग है, बताइए। जो मौलिक अधिकार हैं वो नीति निर्देशक तत्वों से, directive principle and state policy से किस प्रकार से अलग हैं? तो आप कहेंगे सर देखिए मौलिक अधिकार क्या है, नकारात्मक प्रवृत्ति के हैं।
नकारात्मक प्रवृत्ति के हैं। इन्हें लागू कराने के लिए के लिए न्यायालय के पास जा सकते हैं, न्यायालय के पास जा सकते हैं। नीति निर्देशक तत्व सकारात्मक प्रवृत्ति के हैं, सकारात्मक प्रवृत्ति के हैं। इन्हें न्यायालय द्वारा लागू नहीं कराया जा सकता, लागू नहीं कराया जा सकता। देखिए, तो जो नीति निर्देशक तत्व हैं ये चरम विकास की अवस्था है। ये क्या है बच्चों? ये चरम विकास की अवस्था है। जो नीति निर्देशक तत्व हैं ये चरम विकास की अवस्था है। अब आप कहेंगे सर चरम विकास की अवस्था है, समझिएगा। मौलिक अधिकार नकारात्मक प्रवृत्ति के होते हैं। इसका मतलब क्या है? इसका मतलब यह है कि सरकार को क्या नहीं करना है, सरकार क्या नहीं कर सकती है, नहीं सरकार मौलिक अधिकारों के खिलाफ नहीं जा सकती। क्या ये बात समझ में आई? तो ये जनता की गारंटी है, ये जनता के सुरक्षा की गारंटी है। समझ रहे हो ना मैं क्या कह रहा हूं, है ना? ये जनता की सुरक्षा की गारंटी है, है ना? और ये सरकार को क्या नहीं करना है या किसके विरुद्ध क्या नहीं करना है, मौलिक अधिकार बताते हैं। यानी सरकार, संसद कोई भी ऐसा नियम नहीं बनाएगी जो मौलिक अधिकार को न्यून या खत्म करने की बात कहती हो या मौलिक अधिकार के ढांचे में परिवर्तन लाती हो। यदि मौलिक अधिकार अगर हनन हो जाए या रद्द कर दिए जाएं तो आप न्यायालय जा सकते हैं और न्यायपालिका इन्हें फिर से लागू कर देगी। न्यायपालिका क्या कर देगी बच्चों? न्यायपालिका उसको क्या कर देगी बच्चों? फिर से लागू कर देगी। क्या ये बात आपको समझ में आई बच्चों? क्या ये बात आपको समझ में आई? फटाफट बताएंगे जल्दी से, है कि नहीं? लेकिन नीति निर्देशक तत्व ये चरम विकास की चरम अवस्था है, इसको पाने के लिए हमको और सौ साल अभी चलना पड़ेगा। ये इस जो नीति निर्देशक तत्व है अनुच्छेद 36 से लेकर इक्यावन तक, अनुच्छेद 36 से लेकर जो इक्यावन तक है, वो ये बताता है, सुनते रहिएगा, वो ये बताता है क्या कि राज्य को जो भी योजनाएं बनानी है, राज्य को कल्याण के लिए, भारत में कल्याणकारी राज्य की स्थापना करने के लिए जो भी नियम बनाने हैं उसमें नीति निर्देशक तत्वों को शामिल किया जाए। और अगर सरकार इन नीति निर्देशक तत्वों को शामिल नहीं करती है तो आप न्यायपालिका के पास नहीं जा सकते कि सर इस योजना में डीपीएसपी का यह पॉइंट शामिल नहीं है, नहीं जा सकते। क्या यह बात आपको समझ में आ रही है? क्या यह बात आपको समझ में आ रही है?
बहुत बढ़िया। गुरुजी तहसीलदार ने पूछा था कि खेतों की जुताई पहले से क्यों की जाती है बेटा? ताकि खेतों में नमी बनी रहे, बस सिंपल सी बात है, ताकि खेतों में नमी आ जाए, ठीक है। आगे बढ़ते हैं, और जो पुरानी फसल है, है ना, वो पूरी तरीके से नष्ट हो जाए, ठीक है। आगे बढ़ते हैं, क्या ये बात आपको समझ में आ गई? तो याद रखिएगा, मानव विकास, राष्ट्रीय विकास, सार्वजनिक हित के लिए तीन चीजें रखी गई हैं। कौन कौन सी? मौलिक अधिकार, मौलिक कर्तव्य और क्या बच्चों, नीति निर्देशक तत्व। अब आप लोग, अब आप लोग के बारे में आते हैं कि सर पुलिस के लिए जनहित क्या है, पुलिस में जनहित क्या है? तो सर ये तो आपने, ये तो आपने बता दिया कि सरकार, संविधान, लोगों का कल्याण, लेकिन सर हमें तो देखना है क्या, हमें तो देखना है पुलिस का क्या जनहित है। हम लोगों को सर तैयारी कर रहे हैं पुलिस की, और आपने बता दिया सरकार की। बेटा वहीं से उठ कर आएगा प्रीति गौर, वहीं से उठ कर आएगा, जरा देखेंगे। अब पुलिस की नजर में जनहित क्या है, तो याद रखिएगा कुछ पॉइंट बता रहे हैं। पहला, पहला पॉइंट क्या? पहला पॉइंट, निर्बाध आवागमन जारी रहे, यानी कि आवागमन में जो सड़कें हैं उसको कोई ब्लॉक ना कर दे, कि सड़कें ब्लॉक कर दी, जुलूस निकाल रहे हैं और लोगों को आने जाने में दिक्कत हो रही है। समझ में आ गया है ना? तो पुलिस के लिए जनहित क्या है? अपराध को समाप्त करना, अपराध को समाप्त करना, असामाजिक तत्वों को, असामाजिक तत्वों की पहचान करना, असामाजिक तत्वों की पहचान करना, अपराधियों को, को पकड़कर जेल तक पहुंचाना, जेल तक पहुंचाना, ठीक है। जनता से प्रेम भाव रखना, प्रेम भाव रखना, ताकि वे, ताकि वे सभी, ताकि वे क्या, जितनी भी सभी बातें हैं, ताकि वे सभी तथ्यों को जुटा पाए, क्योंकि अगल बगल के लोग ही आधा केस सॉल्व कर देते हैं कि उसके घर में कौन आता था, कौन नहीं आता था। बात समझ आ रही है? बहुत बढ़िया। इसके बाद शांति व्यवस्था बनाए रखना, कानून व शांति व्यवस्था बनाए रखना, कानून एवं शांति व्यवस्था बनाए रखना। और क्या, और क्या भैया, जब अपराध को समाप्त कर दोगे तो जनता क्या रहेगी? जनता हमेशा डर से मुक्त रहेगी, जनता सुरक्षित महसूस करेगी। बात समझ आ रही है? असामाजिक तत्वों की पहचान करना, असामाजिक तत्वों को हमेशा डरे रहेंगे वो कि यार हम अपराध करेंगे तो पुलिस पकड़ के ले जाएगी। बात समझ आ रही है? इसके बाद हमेशा सतर्क जागरूक, सतर्क जागरूक सचेत रहना, सचेत रहना, है ना, बिना दबाव के कि भैया विधायक हैं चाचा उसके तो इसको नहीं पकड़ना है। समझ में आ गया? तो दबाव मुक्त होना चाहिए, दबाव मुक्त होकर होकर पारदर्शिता से कार्य करेंगे तभी तो मिलेगी। पारदर्शिता पूर्वक कार्य करना। ऐसा नहीं है कि चाचा विधायक है तो तुम्हारी पारदर्शिता समाप्त हो गई, पता है कि इसी ने हत्या करी है, इसी ने बलात्कार किया है, इसी ने सब कांड किया है, फिर भी है ना हम नहीं पकड़ रहे हैं। समझ में आ गया? यस सर, यस सर, बहुत बढ़िया। इसके बाद धार्मिक व अल्पसंख्यक, धार्मिक व अल्पसंख्यक व व निचले निचले अल्पसंख्यक व निचली निचली या दबे हुए लोगों का, दबे हुए दबे हुए हुए लोगों की रक्षा करना, दबे हुए लोगों की रक्षा करना। कि अगर हम जानते हैं कि ये निचली जाति का है या जनजाति का है या फिर ये बहुत अमीर नहीं है, लोग इसका शोषण कर रहे हैं, समझ में आ गया, तो उनकी रक्षा करने, है ना, ताकि वो अपने आप को सुरक्षित महसूस कर सके। बात समझ में आ रही है? बहुत बढ़िया। इसके बाद पुलिस का जनहित और भी है, अन्य विभागों के साथ समन्वय स्थापित करना, अन्य विभागों के साथ समन्वय स्थापित करना, समन्वय बना रखना। कि अब जैसे आपको सीडीआर चाहिए, कॉल रिकॉर्ड चाहिए, आपने किसी कंपनी को फोन किया कि भैया इस नंबर का कॉल रिकॉर्ड निकाल दो, अब वो तुमने इतने गंदे टोन में बात करी, उसने कहा नहीं देंगे जाओ, <laughs> ऐसी वाली बात समझ में आ गया। फिर इसके बाद सबसे महत्वपूर्ण, बच्चों और महिलाओं की सुरक्षा, बच्चों और महिलाओं की सुरक्षा, यानी जो ह्यूमन ट्रैफिकिंग होती है, जो ह्यूमन ट्रैफिकिंग होती है, जो फीमेल ट्रैफिकिंग होती है, बच्चों को अगवा कर लेते हैं, है ना, हाथ पर काट के भीख मंगवाते हैं, महिलाओं से गलत काम करवाते हैं, बात समझ आ रही है? तो इन सभी चीजों के, तो ये सब क्या होगा भैया, ये सब क्या होगा, यही तो पुलिस के लिए जनहित है। बात समझ आ रही है क्या बेटा? यही तो क्या है, यही पुलिस के लिए जनहित है। क्या बताओ यहां तक आपको बात समझ में आई बच्चों? क्या बताओ यहां तक आपको बात समझ में आई? जल्दी से बताइए फटाक से, जल्दी से। Yes sir, yes sir, yes sir, सबका आंसर आ रहा है। चलो सबका आंसर आ रहा है तो क्वेश्चन करने से पहले हम लोग एक काम करेंगे, एक मैं क्वेश्चन आपको देता हूं, एक मैं क्वेश्चन आपको देता हूं, एक क्वेश्चन में कई क्वेश्चन होंगे, जरा आप बताइएगा। सबसे पहला क्वेश्चन, जनहित क्या है, कॉमा जनहित का, एक सेकंड, जनहित क्या है, पहला क्वेश्चन है ये, पहला क्वेश्चन है। दूसरा, जनहित का उद्देश्य क्या है, जनहित का उद्देश्य क्या है। देखो बेटा, ये मैं आपको दो क्वेश्चन दे रहा हूं, सुनते रहना, है ना, दो क्वेश्चन दे रहा हूं, या फिर या फिर आ, एक और भी बात हम कर सकते हैं क्या, कि सामान्यतः जनहित को संपोषक माना जाता है किसका, ठीक है, जनहित को, जनहित को किसका संपोषक माना जाता है, किसका संपोषक माना जाता है। ये एक और एक, देखो मैं आपको चार क्वेश्चन और चार ऑप्शन दूंगा, बस आपको मिलान करना है कि पहले का क्या है, दूसरे का क्या है, तीसरे का क्या है। बात समझ आ रही है? इसके बाद वर्तमान लोकतंत्र का, वर्तमान लोकतंत्र का बुनियादी रूप है, वर्तमान लोकतंत्र का बुनियादी रूप है। ये चार क्वेश्चन है। तो बच्चों ये चार क्वेश्चन है। अब मैं आपको चार ऑप्शन दूंगा, अब मैं आपको चार ऑप्शन दूंगा, ठीक है। पहला सार्वजनिक हित, ये ऑप्शन हो गया। दूसरा जनहित, ये ऑप्शन हो गया, ठीक है ना। इसके बाद तीसरा ऑप्शन देते हैं सामाजिक समानता, सामाजिक समानता। मैं बेटा हम आपको सिर्फ ऑप्शन दे रहे हैं और आप हमको बताएंगे कि चार ऑप्शन है और चार क्वेश्चन है, इनका मिलान करना है, ठीक है ना। सामाजिक समानता प्लस सामाजिक न्याय, सामाजिक न्याय स्थापना, सामाजिक न्याय स्थापना। और क्या है भाई, और क्या करेंगे? तीन ऑप्शन हो गए। अभी तुम अभी तुम लोगों को नहीं करना है, अभी तुम लोगों को नहीं करना है, अभी जब मैं दूंगा तब करना है, ठीक है ना? अभी जब मैं बोलूंगा तब करना है, अभी आंसर मत देना। इसके बाद मानवाधिकार, मानवाधिकार, चलो करो। ये ऊपर चार क्वेश्चन है और नीचे चार आंसर है, आपको मैच करना है किसका आंसर क्या है। मिलाओ, किसका आंसर क्या है। जनहित क्या है? जनहित क्या है? जनहित एक जनहित है, जनहित एक सार्वजनिक हित है, जनहित सामाजिक समानता या सामाजिक न्याय की स्थापना है, जनहित मानवाधिकार है। क्या है? बिल्कुल इसका आंसर क्या है? जनहित क्या है? जनहित एक सार्वजनिक हित है। सबसे पहला क्वेश्चन मैंने आपको बताया ना, जनहित या सार्वजनिक हित या राष्ट्रीय हित, समझ में आ गया। जनहित का उद्देश्य क्या है? तो जनहित का उद्देश्य है सामाजिक समानता की स्थापना करना और समाज में न्याय की स्थापना करना। यानी इसका जो आंसर होगा वो हो जाएगा क्या? दूसरा। इसका जो आंसर होगा वो हो जाएगा दूसरा। इसके बाद जनहित का, जनहित को किसका संपोषक माना जाता है? तो जनहित किसका संपोषक माना जाता है? जनहित को हम लोग मानवाधिकार का संपोषक मानते हैं और वर्तमान लोकतंत्र का बुनियादी रूप क्या माना जाता है? जनहित माना जाता है। तो ये हो जाएगा आंसर। तो हो जाएगा ए का हो जाएगा वन, बी का हो जाएगा चार, सी का हो जाएगा दो और डी का हो जाएगा तीन। ये लगेगा एक चार दो तीन। बेटा इसका आंसर होगा एक चार दो तीन। समझ में आ गया? ठीक है ना? तुमने यही गलत कर दिया।